हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन बटन है उसको भी आप प्रेस करना ना भूलें। और दोस्तों video video पूरा एंड तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए। और दोस्तों घर की ही ऐसी चीज़ें, ऐसी Kitchen की चीज़ें होती हैं कि आपकी बॉडी के लिए बिल्कुल फिट कर सकती हैं, आपकी बॉडी को वेट को बिल्कुल ख़त्म कर सकती हैं और भी आपके बहुत सारी बॉडी की जो बीमारियां हैं उसको ख़त्म कर सकती हैं। क्योंकि Kitchen में हमारे ऐसे मसाले होते हैं कि आपको शायद पता नहीं होता है उनके बारे में, बट अगर आप इस तरीके से इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपकी बॉडी का जो फैट है वो भी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाता है। और भी आपकी बहुत सारी जुकाम, सर्दी, खांसी, ऐसी बीमारी, एलर्जी और आपके जो बॉडी में और भी ज़्यादा इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने वाली चीज़ें बहुत ही ज़्यादा आपकी बॉडी को मिलती है वो। तो दोस्तों आज हम बताएंगे कि Kitchen की ऐसी कौन सी चीज़ है, मसाला है कि उससे आप अपनी बॉडी का फैट कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हल्दी। हल्दी का आपको सभी घरों में यूज होती है क्योंकि हम सब्जी में इसका यूज करते ही हैं और सबके ही Kitchen में मिल जाती है हल्दी। तो दोस्तों हल्दी हमारे शरीर के लिए इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही ताकतवर होती है और वो और भी बहुत सारी बीमारियों को जैसे खांसी, जुकाम, सर्दी, इनमें भी हल्दी का हमें उपयोग करते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इसमें प्रोटीन पाया जाता है। और, और भी हमारी ऐसी और भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं जो हमारे इस बीमारियों को ये हल्दी ख़त्म कर देती है। <clears throat> और दोस्तों आपका weight loss करने में भी हल्दी बहुत ज़्यादा गुणकारी है क्योंकि हल्दी का शायद आपको पता नहीं है कि किस तरीके से आपको हल्दी का इस्तेमाल करना है, क्योंकि हमारे बॉडी में जमा हुआ फैट को ये फटाफट से ख़त्म करती है। और दोस्तों यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच जीरा। तो जीरा भी रसोई की Kitchen की शान है क्योंकि हम जीरे का भी डेली सब्जी में यूज करते हैं, बट इसका आपको यह नहीं पता कि ये इससे वेट भी ख़त्म होता है, आपकी बॉडी का जम, जमी हुई चर्बी कितना भी motapa हो। तो दोस्तों इससे बहुत ही स्पीड से बहुत ही जल्दी जीरे से भी आपका weight loss होगा और, और भी बहुत सारी चीज़ों में फ़ायदा करता है। और हल्दी हमारे स्किन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि स्किन भी बिल्कुल साफ रहती है, ग्लो आता है, खून भी इससे साफ होता है। और यहाँ पे दोस्तों बनाने के लिए मैंने लिया है ये ड्रिंक्स, तो भगोनी, तो इसको मैंने गैस के ऊपर रख दिया है क्योंकि हल्दी से हम हल्दी से हम चेहरे को बहुत ही ज़्यादा ग्लो भी आता है। इसको लगाने से आप हल्दी चेहरे पे लगा सकते हैं, अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, छाइयाँ हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि हल्दी में ऐसी बहुत ही सारी प्रोटीन पाए जाते हैं जिससे हमारी बॉडी में बहुत ही ज़्यादा एनर्जी भी रहती है। तो इसमें हमारी बॉडी में चमक भी रहती है, हमारे चेहरे पे बिल्कुल ग्लो भी रहता है और दाग धब्बे भी दूर होते हैं। तो दोस्तों एक गिलास मैंने इसमें पानी का लिया है।
तो दोस्तों, घर की ही Kitchen के ऐसे मसाले, बहुत सारे ऐसे मसाले होते हैं ना कि आपको पता नहीं होता है कि ये किस चीज़ में किस तरीके से इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों, हल्दी का तो मैंने इसमें जीरा डाल दिया, हल्दी का तो आप दूध में भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करता है दूध, हमारी बॉडी को ताकत देता है, एनर्जी से भरपूर करता है। बट आप दूध में लेंगे तो वो फैट बढ़ाएगा, पर आपको दूध में नहीं लेना है। और वैसे खांसी, सर्दी, जुकाम में भी हल्दी का इस्तेमाल होता है। और दोस्तों, और भी बहुत सारी बीमारियों में हमें हल्दी का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जीरा मैंने डाल दिया था तो पाँच मिनट हो चुकी हैं और जीरे का बिल्कुल जो अंदर का जो प्रोटीन होता है ना वो पूरा पानी के अंदर निकल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से जो जीरे का जो पानी का कलर है ना बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसको पकाया है। तो दोस्तों, इसको आपको कंटिन्यू पीना है, ये नहीं है एक दिन पी लिए दो दिन आप छोड़ दिए, क्योंकि कंटिन्यू पियेंगे तब आपकी बॉडी में बहुत ही स्पीड से असर होगा। तो इसको हम हल्का सा ठंडा करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने गिलास लिया है तो इसमें अब हम डाल देते हैं, इसको छान करके डालना है। तो इसका देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है। पर दोस्तों, इन चीज़ों को आपको दवाई की मात्रा में ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और मैंने इसका जो क्या-क्या फ़ायदा करते हैं ये दोनों चीज़ें, उसकी मैंने डिस्क्रिप्शन में पूरा जा, पूरी जानकारी दे रखी है, तो वहाँ पे जा कर के आप पूरी जानकारी ले भी सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हल्का सा ठंडा हो चुका है ये। तो दोस्तों, हल्दी की हमें सिर्फ इतनी ही एक चुटकी डालना है, क्योंकि हल्दी गर्म भी होती है तो ज़्यादा मात्रा में हमें कोई भी चीज़ नहीं इस्तेमाल करनी है, क्योंकि आपको दवाई की मात्रा में ही ये सब चीज़ें लेनी है। तो इतनी आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि मैंने सिर्फ एक चुटकी ही डाली है इसमें। और दोस्तों, ये चेहरे के लिए भी बहुत ही ज़्यादा गुणकारी चीज़ है हल्दी। इससे हमारी स्किन में बहुत ज़्यादा ग्लो आएगा, चमक आएगी, दाग धब्बे भी दूर होते हैं हल्दी से। और साथ में ही आपका जो बॉडी का जो वेट है वो भी बहुत ही स्पीड से कम होता है, क्योंकि आजकल लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं वेट से। तो आप घर की ही घरेलू चीज़ें होती हैं, नेचुरल चीज़ें होती हैं, उनसे ही आपकी बॉडी का आप फैट कम कर सकते हैं। बट इसका आपको पता नहीं होता है कि आप किस तरीके से किस चीज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस drink को आपको तीन बार पीना है, सुबह और आप दोपहर में खाना खाएं उसके पहले, और रात में आप खाना खाएं उससे पहले। तो मैंने जितनी चीज़ें बताई है उतनी ही डाल करके पीना है, ज़्यादा नहीं पीना है। तो दिन में आप तीन बार पियेंगे तो बहुत ही जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। थैंक.